मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेगर है, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन, वैसन मुक्ति तग्य हूँ, NLP ट्रेनर और एक कोच हूँ मैं हिपनोधिलिपी करता हूँ, हिपनोधिस के माध्यम से सबकॉंश्यस माइंड के उपर हैमरिंग करना, सजेशन्स देना और जब हम बार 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 सबकॉंश्यस माइंड के उपर हमरिंग करते है, वो सजेशन हम देते है, वो सूचना है हम देते है, तो उसका प्रेणाम फिर अपने जीवन में, रोश्ट के जीवन में हमको दिखता है, यह affirmations जो है, इसको ओल दे affirmations, सकारातमक सूचना है, वो हमने अपने आपको देने का है, वो सूचना कौन से हमें भी आपको बताने वाला है, तो आप क्या कर सकते हैं, या बेड के उपर लेट सकते हैं, आके बंद है, एकदम पूरा बदन रिलाक्स है, पूरा बदन रिलाक्स, रिलाक्स, रिलाक्स करने का है, दोनों पहर, पेट, पीट नोहात जबना चेहरा सिर पूरा बदन रिलाक्स रिलाक्स करने का है आके बंद करने का है और सिर्फ अपने आपको positive affirmations देना है positive सुचना आए देना है सकारात्मक सुचना आए देना है और वो सुचना देते देते ज्यादा तर बार-बार अपना मतलब उसमें visualization करने का ह अपने आपको देखना है अभी जैसा मैंने बोला elephant तो elephant बोलने के बाद में आपको क्या ख्याल में है साहजी करें कि आपको हाथी का चित्र सामने दिखा मैंने बोला आपको mother तो mother आपने बोला तो आपको मैंने बोला mother तो आपको mother का चेहरा ख्यालना है या mother का चेहरा सामन नहीं दिखा, या elephant मैंने बढ़ा हाथी, तो हाथी तो E-L-E-P-H-A-N-T elephant ऐसा उसका spelling दिखा नहीं, या हाथी ऐने हाथी ऐसा नहीं दिखा, उसका picture दिखा, तो अपने subconscious mind को picture दिखता है, चेहरा मतलब उसका visualize होता है, image दिखता है, picture दिखता है, उसको शब्द नहीं दिखते तो यह जब आप सकारात्मक सुचना आए लेंगे खुद को, तो आपने अपने आपको visualize कर रहे हैं वो situation में, खाली situation में अपने आपको visualize करना है, और वो visualization में अपने आपको देखना है, जैसा आप बोलते हैं कि मेरा आत्मविश्वास दिन बढ़ता जा रहा है, मेरा विश्वास बढ़ा होगा, मैं कैसा लिखूँगा, कैसी बात करूँगा, कैसा शिख्यांट करूँगा, लोगों के सामने कैसा पेश होगा, वो अपने आपको देखना है, और सूचना भी देने के, कैसी अलग-अलग-अलग-अलग में सूचना दूँगा, यह positive affirmations है, यह स भी देने कांट निकाल जिए, थोड़ी सी दो, विश्वास रोज दो, हम अपने आपसे नकाराइत्मग बात करदे होगे, नकारात्मग सूचना यह दिना, तो हम शुरू करदे हैं, तो झाहिर आपने लेट ना है, रिल Completely है और मैं और सूचना यह देता हूं, मैं यह ऐसा अच्छा इनसान हूँ, मैं बहुत सफल और अच्छा इनसान हूँ, जिन्दगी में आने वाली कोई भी घटनाउं का सामना, मैं शक्तिशाली रूप से कर सकता हूँ, जिन्दगी में आने वाली कोई भी घटनाउं का सामना, शक्तिशाली रूप से मैं कर सकता हूँ, मैं बहुत शान्त सुभाव का विक्ति हूँ, कोई भी वातावरण में मैं खुद को शान्त कर सकता हूँ, कोई भी वातावरण में मैं खुद को शान्त कर सकता हूँ, मैं हर दम उच्छाहित और प्रेरित रहता हूँ, मैं बहुत उच्छाहित और प्रेरित रहता हूँ, कोई भी कठिन परिस्थिती में मैं सकारात्मक रहता हूँ, कोई भी कठिन परिस्थिती में मैं सकारात्मक रहता हूँ, कोई भी तनावपुर्ण परिस्थिती में मैं बहुत रिलाक्स और शान्त रहता हूँ, कोई भी कठिन परिस्थिती में मैं बहुत रिलाक्स और शान्त रहता हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मेरा मुस्पर और बाकी लोगों के उपर बहुत भरोसा है या विश्वास है, मेरा मुस्पर और बाकी लोगों के उपर बहुत भरोसा और विश्वास है, मैं बहुत शक्तिशाली इंसान हूँ, मैं बहुत शक्तिशाली इंसान हूँ, दिन बदिन हर दिन हर क्षेत्र में मैं रोज प्रगति कर रहा हूँ, अच्छा हुते जा रहा हूँ, दिन बदिन हर रोज हर क्षेत्र में मैं अच्छा होते जा रहा हूँ और मैं प्रगति कर रहा हूँ, परिस्थिती कैसी भी हो, मैं बहुत शान्ट रिलाक्स रहता हूँ, कोई भी काम मैं आत्मविश्वास के साथ में करता हूँ, कोई भी काम मैं आत्मविश्वास से करता हूँ, और मेरा आत्मविश्वास दिन बदिन बढ़ता जा रहा है। रोज रात को कद्दी पर लेटे लेटे मुझे बहुत गहरी गहरी नीन आती है। और सुबह उटने के बाद में मुझे बहुत ही फ्रेश लगता है, एंथूजियासिक लगता है, एनर्जेटी लगता है। रोज रात को गद्दी पर लेटे लेटे मुझे बहुत गहरी नीन आती है। और सुबह उटने के बाद में मुझे बहुत ही उत्साहित लगता है, प्रेरिध लगता है, अच्छा लगता है। मेरे मन में आने वाले बार बार के नकाल आत्मक विचार मैं बाजी में रखता हूँ, उसको बेदखल करता हूँ और मेरे काम के उपर मैं कुरान यहन करन लाता हूँ पढ़ाई करने के समय या कोई भी काम करने के समय मेरा पुरा ख्याल पढ़ाई में या काम में रहता है। और मेरी यार्णाश दिन बदिन बढ़ते जा रही है। नकारात्मक्विचार मैं बाजे में रखता हूँ और मेरे मन में मैं बार बार सकरात्मक्विचार लाता हूँ बार बार के जब विचार मेरे मन में आते है विना करन के फालतों के विचार आते है उसको मैं बाजे में रखता हूँ और मेरे काम के उपर मैं पुरा ख्याल रखता हूँ मैं हर दम खूश रहता हूँ सकारातमक सोचते रहता हूँ और मेरा विश्वास है कि मैं मेरे जिन्दगी में सफल हो जाओंगा मैं अर्दम खुश रहता हूँ मेरा आदर रहता हूँ और मेरा विश्वास है कि मैं जिन्दगी में सफल हो जाओगा बार बार के आने वाले विचार दिन बदिन कम कम होते जाएंगे वो मैं बाजू में रखूंगा उसको बेद अकल करूंगा और अपना पूरा ख्याल मेरे काम के उपर रखूंगा जिस से मेरी यारदाश दिन बदिन बढ़ते जा रही है आँ मैं मेरे उपर प्यार करता हूँ खुद का सम्मान करता हूँ और खुद को अरदम खुश रखता हूँ मैं मेरे उपर प्यार करता हूँ खुद का सम्मान करता हूँ और हर दम खुश रहता हूँ हर रोज रात को गद्धी पर लेटे लेटे मुझे बहुत गहरी गहरी नीन आती है और सुबह उटने के बाद में मुझे बहुत फ्रेश लगता है अच्छा लगता है एंथूज्यास्तिक लगता है मैं रोज एग्सरसाइज करता हूँ और खुद को बहुत तंदुरुस्त रखता हूँ मैं रोज exercise करता हूँ और खुद को एक दम तंदुरुस्त रखता हूँ हर सुबह मैं प्रसनता के साथ उट्टा हूँ हर सुबह मैं प्रसनता के साथ उट्टा हूँ आज की सुबर मेरे लिए एक नया मौका देगी जिससे मैं पहचान लूँगा आज की सुबर मेरे लिए एक मौका देगी जिससे मैं पहचान लूँगा मैं खुद के निरने के उपर पूर्ण तहा विश्वास करता हूँ मैं मेरे लाइफ का लीडर हूँ मैं मेरे लाइफ का लेडर हूँ मेरे लाइफ में जो भी चीज हो रही है जो भी खटना है हो रही है उसके लिए मैं दिल से आभार विक्ता करता हूँ लोगों के साथ में भी मैं आभार विक्ता करता हूँ इस तरह की सुचनाए देने के बाद में आपने खुद को वो रिलाक्स अवस्ता से जागुर्द करना है जैसा तीन दोर एक ऐसा बोलके फिर उठ जाने का है हमेशा ख्याल रहो कि जब यह सुचना आप देंगे तब आप एक कमरे में रहेंगे जहां कोई आपको डिस्टरब करेंगा नहीं मोबाइल बंद करो घर के लोग डिस्टरब करेंगे नहीं आवाज नहीं आएंगे और जब आप फ्रेश हो सुचना अपने आपको देते हैं और उसके साथ साथ आप विज्योलाइस करते हो खुद को देखते हो उसमें तो आपको इसका प्रणाम बहुत जल्दी और जरूर मिल जाएगा आपके संबर्ग में आने वाले लोग बहुत ऐसे होंगे कि अपने से वो नकारात्मग बाते करते रहते हैं सुवह उठने के बाद में आपको सुने तक लोग ना कार आप मगी बाते करते रहतें यह होंगा नहीं ऐसा होंगा नहीं मैं अच्छा नहीं हो मैं बुरा हूं मैं प्यारे काफी सारी और उससे वह असफ़ल होते हैं आप ये वीडियो उनको जरूर शेर कीजिएगा आप फ हुआ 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 है